हाय एवरीवन, हेलो बच्चों। तो यार कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है और बहुत सारे बच्चे हमसे पूछ भी रहे थे कि क्या ये सही है कि नीट का रजिस्ट्रेशन फॉर्म अगले 48 घंटों में आ सकता है। अगर हम बात करें मानस प्रतिम की, तो ये टीओआई में, टाइम्स ऑफ इंडिया में एक वरिष्ठ पत्रकार हैं और ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ काफ़ी क्लोज हैं। और इन्होंने एक पोस्ट डाला था बच्चों कल, जिसमें ऐसा लिखा हुआ था कि नीट का बच्चों जो अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन है, यहाँ पे आप देखेंगे online application of NEET likely to be open in next 48 hours, है ना, 48 घंटों में ये आ सकता है। ठीक है, तो अगर ऐसा है कि 48 घंटों में ये आ सकता है तो हमें क्या-क्या तैयारियां रखनी है बच्चों? तो हम आपको बस इतना बोलना चाहेंगे कि आप आराम से अपनी पढ़ाई करते रहिए, ज़्यादा अभी परेशानी मत लीजिए। जैसे ही नीट का सचमुच में रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है, अगर ये सही है न्यूज़ कि 48 घंटे में हो जाएगा, अगर ये इंटरनेट इंफॉर्मेशन सही है, तो जैसे ही ओपन हो जाता है आपके लिए एक प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो बना दी जाएगी बेटा, जहां पे बता दिया जाएगा क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, क्या-क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है फॉर्म भरते समय, कैसे भरना है, पेमेंट कैसे करनी है, सारी चीजों पे एक डिटेल्ड वीडियो बना दिया जाएगा। इस वीडियो का एम बस ये था आपको ये बताना कि आपको जगह-जगह अभी ऐसे नोटिफिकेशंस मिलना शुरू हो रहे होंगे। प्लीज don't distract yourself. ये छोटा सा वीडियो है, ये देखो, पढ़ाई पे जुट जाओ, ठीक है, डिस्ट्रैक्ट मत करो खुद को। जब कुछ आ जाएगा आपको अच्छे से बता दिया जाएगा, फॉर्म भरना कैसे है, everything as I said, right, सारी डिटेल्स आपको दे दी जाएगी बच्चों। अभी बस अपनी एंजाइटी को नीचे रखते हुए पढ़ाई करते रहिए। और कल बेटा हम लोग रोटेशनल मोशन का एक लंबा सा मैराथन करेंगे 12 पीएम को, उसको आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। पढ़ाई करते रहिए और अपना एंजाइटी कम रखिए, स्ट्रेस कम लीजिए। ऑल the best बच्चों, मिलते हैं क्लासेस में।